स्टूडेंट्स, I hope कि आप सभी लोग स्वस्थ होंगे, आप सभी अपनी प्रिपरेशन अच्छे से कर रहे होंगे। आज हम बात करने वाले हैं यूपीएससी सिविल सर्विस प्रीलिम्स 2023 के बारे में। कई सारे स्टूडेंट होंगे जो 2023 में प्रीलिम्स देने वाले हैं। देखिए, आप में से कई सारे ऐसे होंगे जो कोचिंग ज्वाइन किए होंगे और उसके माध्यम से पढ़ाई कर रहे होंगे, उनके लिए मैं बात नहीं करती हूँ। अगर आपको सही लगे तो आप इस वीडियो को देखें और अगर नहीं सही लगे तो आप छोड़ भी सकते हैं। लेकिन जो स्टूडेंट घर में रह करके और वहीं से पढ़ाई कर रहे हैं, जिनके पास ज़्यादा पैसा नहीं है और इसके साथ ही वो घर से ही सब कुछ तैयार करना चाहते हैं, तो ये एक हेल्प है उन्हीं के लिए। सिविल सर्विस एग्जाम की तैयारी के लिए आपको सभी सब्जेक्ट पढ़ना होगा, रिवीजन भी करना होगा और उसके बाद एक और इम्पॉर्टेंट चीज है, वो है मॉक टेस्ट। तो मॉक टेस्ट को ध्यान में रखते हुए ही कुछ क्वेश्चंस तैयार किए गए हैं और हमारी कोशिश होगी कि डेली आपको 10 क्वेश्चन दिए जाएं और 10 क्वेश्चन के माध्यम से आपकी तैयारी अच्छी हो। ये क्वेश्चन कई अलग-अलग सब्जेक्ट से रिलेटेड भी होंगे और एक सब्जेक्ट से रिलेटेड भी होंगे। आज हम बात करने वाले हैं हिस्ट्री सब्जेक्ट के बारे में। हिस्ट्री से 10 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन उठाए गए हैं और ये क्वेश्चन आपके माइंड सेट को बनाएगा कि UPSC CSE में अगर इस टाइप के क्वेश्चन बनाए जाते हैं, पूछे जाते हैं, तो फिर आप उसे किस तरीके से सॉल्व करेंगे। तो आप उसी हिसाब से और उसी के बेस पर क्वेश्चन को पढ़ें और उसके बाद आंसर देने की कोशिश करें। वीडियो में हर एक क्वेश्चन के बाद एक समय के बाद आपको आंसर बताया जाएगा, लेकिन उस समय के बीच में आप अपने आप के लिए ईमानदार रहें, क्वेश्चन पढ़ें और क्वेश्चन को सॉल्व करने की कोशिश करें। पहला क्वेश्चन है कि मध्यकालीन भारत में ददनी पद्धति प्रचलित हुई क्योंकि, इसके बाद चार ऑप्शन दिया हुआ है। पहला ऑप्शन है कि देशी एवं विदेशी दोनों व्यापारों में तेजी लाना। दूसरा ऑप्शन है यूरोपीय कंपनियों की पारिश्रमिक प्राप्त करने के स्तर पर कारीगरों को घटाने की इच्छा। तीसरा ऑप्शन है औरंगजेब के शासन के अंतर्गत सतत युद्ध के कारण मुगल अर्थव्यवस्था में संकट। और चौथा ऑप्शन है मध्यकालीन भारत में दुर्भिक्ष की पुनरावृत्ति के कारण कच्ची सामग्री की कमी। देखिए, जब तक ऑप्शन पढ़ा गया है तब तक आपके पास आप अपनी स्पीड से क्वेश्चन पढ़ सकते हैं। इसके बाद इसका आंसर दे सकते हैं या कॉपी पेन रखिए और उसके बाद अपने हिसाब से जो भी आप आंसर टिक करते हैं उसे लिखिए। इसके बाद जैसे ही आपको आंसर बताया जाएगा आप ये पता कर पाएंगे कि आपका कौन सा आंसर सही है या आपका जो MCQ सॉल्व करने का ट्रिक है वो कितना सही है और कितना गलत है। तो इसका जो सही ऑप्शन है वो है देशी एवं विदेशी दोनों व्यापारों में तेजी लाना। इसके बाद दूसरा क्वेश्चन है, अकबर द्वारा किस समस्या के संबंध में करोड़ी प्रयोग अपनाया गया था? पहला ऑप्शन है जमींदारों के मध्य भ्रष्टाचार, दूसरा ऑप्शन है कृषकों द्वारा कम राजस्व भुगतान, तीसरा ऑप्शन है जमा करके आकलन को बढ़ाने हेतु और चौथा ऑप्शन है जमा और हासिल के मध्य अंतराल के निदान हेतु।
तो जल्दी से बताइए कि इसका सही ऑप्शन क्या हो सकता है। आप सभी History तो पढ़ चुके होंगे। इसका सही ऑप्शन है ऑप्शन नंबर फोर, जमा और हासिल के मध्य अंतराल के निदान के लिए करोड़ी का प्रयोग किया था अकबर ने। इसके बाद तीसरा क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसने पुष्टि मार्ग का सिद्धांत प्रस्तुत किया था? चार ऑप्शन दिया हुआ है, चैतन्य, रामानुज, वल्लभ और रामानंद। आप सभी लोगों ने पढ़ा है या नहीं पढ़ा मुझे नहीं पता है, अगर पढ़ा है तो बताना जरूर। इसका सही ऑप्शन क्या हो सकता है आपके हिसाब से, ये जल्दी से आप अपने कॉपी पर लिख लें। इसका सही ऑप्शन है option number three, Vallabh. Question number चौथा है, निम्नलिखित मुगल चित्रकारों में से किसने पारस के शाह का चित्र बनाया था? सबसे पहले इंपॉर्टेंट देखिए, मुगल चित्रकार, ये जितने नाम हैं ये सभी मुगल चित्रकार हैं, ये ध्यान रखना। अब इसके बाद पारस के शाह का चित्र किसने बनाया था ये बताना है। तो यहाँ पर दो चीजें आपकी क्लियर हो जाएंगी। सबसे पहले कि मुगल चित्रकारों के कौन-कौन से नाम हैं, तो ये नाम आप याद कर सकते हैं, बिशन दास, मंसूर, मनोहर, विश्वान। अब इसके बाद पारस के शाह का चित्र बनाने वाला जो चित्रकार था वो कौन था, तो वो था बिशन दास। इसके बाद पांचवा क्वेश्चन है कि 1937 में जस्टिस पार्टी का अध्यक्ष किसे चुना गया? अब यहाँ पर जस्टिस पार्टी के अध्यक्ष के बारे में बात की गई है, ध्यान रखना। अगर जस्टिस पार्टी के बारे में आप नहीं जानते हैं तो सबसे पहले History पलटाइए और उसमें जस्टिस पार्टी के बारे में पढ़ें। सबसे पहला ऑप्शन है डॉक्टर टी एम नायर, दूसरा ऑप्शन है रामास्वामी नायकर, तीसरा है पी त्यागराज और चौथा है श्री नारायण गुरु। अब इनमें से कौन सा ऑप्शन सही है बताइए आप सभी लोग। तो इसका सही ऑप्शन है रामास्वामी नायकर। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस वायसराय को उसके अपने देशवासियों ने उसके नाम के साथ राज्य क्षमा या क्लीमेंसी जैसा उपहासपूर्ण विशेषक प्रदान किया? चार ऑप्शन है Lord Canning, Lord Lytton, Lord Wavell, Lord Dalhousie. इसमें से कौन सा ऑप्शन सही है? वैसे तो इसके बारे में आप सभी लोगों ने पढ़ा ही होगा। तो चलिए इसका आंसर है लॉर्ड कैनिंग, जिन्हें राज्य क्षमा जैसा उपहासपूर्ण शब्द दिया गया। इसके बाद क्वेश्चन है कि सहमति की आयु अधिनियम अठारह सौ इक्यानवे द्वारा महिलाओं के लिए विवाह निष्पादन हेतु आयु सीमा को किस वर्ष तक बढ़ा दिया गया? अब यहाँ पर इस अधिनियम के द्वारा ये बताइए कि महिलाओं के लिए जो शादी की उम्र है वो कितनी कर दी गई। तो यहाँ पर कई सारे ऑप्शन हैं। पहला ऑप्शन है चौदह वर्ष, दूसरा ऑप्शन है पंद्रह वर्ष, तीसरा ऑप्शन है तेरह वर्ष और चौथा ऑप्शन है बारह वर्ष। इनमें से कौन सा ऑप्शन सही है ये आप सभी लोग बताइए।
इसका सही ऑप्शन है 12 वर्ष। मतलब यह है कि सहमति की आयु अधिनियम अठारह सौ इक्यानवे के तहत 12 वर्ष की आयु शादी के लिए कर दी गई। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किसके नेतृत्व में लोक सेवा आयोग गठित किया गया, जिसने परीक्षा हेतु अधिकतम आयु सीमा बढ़ाने हेतु अनुशंसा किया। चार ऑप्शन दिए हुए हैं, लॉर्ड विलियम डिग्बी, दूसरा ऑप्शन है चार्ल्स एचिसन, तीसरा ऑप्शन है हार्बर्ट रिजले और चौथा ऑप्शन है वेलेंटाइन सिरोल। इसका सही ऑप्शन क्या हो सकता है, आप सभी लोग अपने कॉपी पे जरूर लिख लें। इसके बाद टिक करना कि सही आंसर क्या होगा। तो इसका सही आंसर है चार्ल्स एचिसन। इसके बाद क्वेश्चन है कि भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान 9 अगस्त 1942 को मुंबई के ग्वालिया टैंक मैदान में किसने झंडा लहराया? यहाँ पर चार ऑप्शन दिया हुआ है, अरुणा आसफ अली, उसके बाद है सरोजनी नायडू, उसके बाद है विनोबा भावे और उसके बाद है आसफ अली। इनमें से कौन सा ऑप्शन सही होगा ये बताना है। अब यहाँ पर जो सही ऑप्शन है वो है अरुणा आसफ अली। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है और लास्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस विदेशी यात्री ने लिखा कि विजयनगर साम्राज्य में लगभग नब्बे हजार लोग हथियार उठाने में सक्षम हैं? पहला ऑप्शन है नोनीज, दूसरा ऑप्शन है स्टीफेनो, तीसरा ऑप्शन है निकितीन और चौथा ऑप्शन है निकोली कोंटी। इसका सही ऑप्शन है निकोली कोंटी। तो यहाँ पर हमारे History के 10 क्वेश्चन कंप्लीट होते हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और इसके साथ ही आपकी प्रैक्टिस भी होते जाएगी। सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट ये है जिससे कि आप घर बैठे ये सोच पाएंगे कि आपके सामने क्वेश्चन होगा तो आपको क्या टिक करना है, किस तरीके से सोचना है, आपने जो भी पढ़ा हुआ है उसको किस तरीके से आप अपने दिमाग में रखते हुए किसी भी क्वेश्चन का आंसर करेंगे। ऐसे ही हमारी कोशिश होगी कि आपको पॉलिटी, इन्वायरमेंट, साइंस और इसके अलावा इकोनॉमिक, ऐसे भी इन सब्जेक्ट से रिलेटेड 10-10 क्वेश्चन डेली आपको दिया जाए।